अब है आपका MINOR 12 का VIDEO SOLUTION बेटा। तो इसमें आपके टॉपिक है बेटा biomolecule and application of BOTANY, ठीक है बेटा, ओके। तो क्वेश्चन नंबर शुरुआत होती है 136 से। एसिड सोलुबल फ्रैक्शन कंटेन, तो एसिड सोलुबल फ्रैक्शन कंटेन अम्ल विलेय अंश रखता है, क्योंकि आपको पता है बेटा एसिड सोलुबल जो होते हैं वो कौन से पार्ट में होते हैं, वो फिल्ट्रेशन वाले पार्ट में होते हैं। कौन से पार्ट में होते हैं वो? फिल्ट्रेशन वाले पार्ट में। जब भी केमिकल एनालिसिस करते हैं तो केमिकल एनालिसिस से आप जानते हो कि फिल्ट्रेशन वाले पार्ट के अंदर आप जानते हो कार्बनिक और अकार्बनिक यौगिक, ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक कंपाउंड आते हैं। तो answer is the three is the clear. Okay बेटा, क्वेश्चन नंबर है 137, which amino acid not contain asymmetrical alpha carbon? कौन सा अमीनो अम्ल असममित कार्बन नहीं रखता? देखो बेटा यहां पर देखो, कोई भी प्रकार का अपन जो भी अमीनो एसिड्स होता है वो एक कायरल कार्बन होता है। कायरल का मतलब आप जानते हो ये डिफरेंट होता है, ठीक है। इधर भी आप जानते हो कौन सा ग्रुप होता है, एन एच टू ग्रुप, इधर आर होता है, इधर एच हो गया। तो इसका मतलब है चारों के चारों क्या है आपके कंपाउंड बिल्कुल डिफरेंट है, तो इसको बोलते हैं कायरल। बट आप जानते हो एक ऐसा है अमीनो एसिड जिसको ग्लाइसिन कहते हैं, तो ग्लाइसिन में क्या होता है, इधर भी एच होता है, ये आर नहीं होता, इधर क्या होता है एच होता है, उधर भी एच होता है, तो दोनों सेम होते हैं ये। तो सेम होने के कारण ये केवल ग्लाइसिन है जो आपका कायरल कार्बन नहीं रखता, ध्यान रखना, ठीक है ना बेटा। तो ये answer is the second. 138, which of the following option include only acidic amino acids? आपको पता है बेटा यहाँ पर कौन कौन से ऐसे अमीनो अम्ल है जो केवल और केवल अम्लीय अमीनो अम्ल होते हैं। तो अम्लीय अमीनो अम्ल आप जानते हैं ग्लूटामिक एसिड, और दूसरा कौन सा होता है एस्पार्टिक एसिड। तो इन दोनों को बोलते हैं अमीनो एसिड्स, ध्यान रखना, जो एसिडिक होते हैं। 139, which one of the following molecule gives blue color in the presence of iodine? निम्नलिखित से कौन सा अणु आयोडीन, आयोडीन ध्यान रखना, आयोडीन की उपस्थिति में नीला रंग प्रदान करता है। अब नीला रंग प्रदान करने के लिए कौन सी संरचना होती है? स्टार्च, क्योंकि स्टार्च की किस प्रकार संरचना होती है, ये स्पाइरल संरचना होती है बेटा, इस प्रकार से। जब स्पाइरल स्ट्रक्चर होती है तो आसानी से आयोडीन क्या कर सकता है, इसके साथ में एक कलर प्रदान करता है जिसको बोलते हैं ब्लू कलर। कौन सा करते हैं? तो ब्लू कलर। तो इसलिए बाकी के और कोई नहीं करता, केवल कौन करता है, स्टार्च करता है, ठीक है।
Phosphorus containing lipid is, phosphorus युक्त लिपिड है। अब देखो फॉस्फोरस लिपिड युक्त, आप जानते हो बेटा फॉस्फोरस क्या होता है, ये फॉस्फोलिपिड कौन सा होता है, फॉस्फोलिपिड। अब फॉस्फोलिपिड आप जानते हो क्या होता है बेटा, ये नॉर्मली लेसिथिन होता है। क्या होता है ये, लेसिथिन होता है। इसलिए ध्यान रखो क्योंकि ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर प्रेजेंट होता है। तो इस क्लियर आंसर the third, ठीक है। 141, Which one of the following is a structural polysaccharide? Structure polysaccharide कौन सी है बेटा, जो स्ट्रक्चर फॉर्म में आती है। इसका मतलब है कि ये देखो ये सेलुलोज होती है, तो इस प्रकार से स्ट्रक्चर फॉर्म में चलती है ये, इसलिए आंसर इज द कौन सा जाएगा, सेकंड इज द राइट होगा। Which of the following is a immunosuppressive agent? देखो इम्यूनोसप्रेसिव एजेंट कौन सा होता है, आपने देखा ये बेटा, ये एप्लीकेशन BOTANY का क्वेश्चन है। तो इम्यूनोसप्रेसिव जो एजेंट होता है जो मेनली अपने काम करता है अपन के बॉडी के अंदर ब्लड क्लोटिंग से संबंधित होता है, तो वो साइक्लोस्पोरिन ए, कौन सा होगा वो, साइक्लोस्पोरिन ए जो अपन के लिए काम करता है, ये ज्यादा मोर करेक्ट आंसर होगा। माल्टोज ऑन हाइड्रोलाइसिस यील्ड, देखो माल्टोज आप जानते हो बेटा, माल्टोज क्या है, एक डाइसैकेराइड है। क्या है ये, एक डाइसैकेराइड है। और डाइसैकेराइड आप जानते हो एक तो ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज, तो ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज दोनों से मिलकर क्या बनता है, ये माल्टोज बनता है। तो यहाँ पर देखो कौन सा ऑप्शन सही है, ग्लूकोज इज ग्लूकोज ये है, तो तीसरा आंसर इज द करेक्ट सही है। 144, in DNA molecule distance between two base pair is, बिल्कुल क्लियर बात है बेटा। डीएनए के अणु में दो क्षार युग्मों के बीच की दूरी, देखो ये डीएनए की स्ट्रक्चर है, आप जानते हैं बेटा, ये डीएनए की संरचना है। और डीएनए का आप जानते हो बेटा ये पूरा की पूरा जो यहां से लेकर ये पूरा की पूरा जो एक लूप होता है बेटा, ये एक लूप बोलते हैं इसकी, तो अपन जानते हो थ्री थर्टी फोर एंगस्ट्रॉन्ग है, ठीक है। और इनके बीच में कितने जोड़ी नाइट्रोजन क्षार होंगे, 10 जोड़ी होंगे, 10 पेयर होंगे। तो यहां पर A T G triple C, ठीक है ना, तो दोनों कितने होंगे ऐसे, ये 10 पेयर होंगे। तो दोनों के बिटवीन आप जानते हो बेटा यहाँ पर कितनी दूरी होती है, ये 3.4 एंगस्ट्रॉन्ग या 0.34 नैनोमीटर, ठीक है। तो देख लीजिए यहाँ पर नैनोमीटर में दे रखा तो वो सही है, एंगस्ट्रॉन्ग में दे रखा तो सही है। तो एंगस्ट्रॉन्ग में कौन सा दे रखा है आपका, ये वाला दे रखा है, तो आंसर इज द कौन सा जाएगा, थर्ड इज द क्लियर. 145, which of the following statement is not correct regarding chitin? Chitin के संदर्भ में कौन सा गलत कथन गलत है आपका? तो काइटिन आप जानते हो, काइटिन क्या होता है बेटा, ये आप जानते हो फंजाई के अंदर होता है, सेल वॉल का। तो ये क्या संग्राहक बहुगुणक होता है? इट इज स्टोरेज पॉलीसेकेराइड नहीं होता, क्योंकि स्टार्च होता है, ग्लाइकोजन होता है, बट काइटिन नहीं होता है। इट इज ए होमोपॉलीसेकेराइड सही है, इट इज ए कॉन्स्टिट्यूट आर्थ्रोपोडा सही है, it is the second most abundant carbohydrate सही है। इसका मतलब कौन सा आंसर गलत है? पहला आंसर गलत है, इसलिए कौन सा जाएगा? First answer is the clear हो जाएगा। Michaelis Menten constant is equal to, Michaelis constant इस तरह किसके आप काम होता है? देखो ये आपने आप डायग्राम पढ़ा होगा एक एंजाइम के अंदर, इस प्रकार से पढ़ा नहीं पढ़ा बेटा? तो ये वेलोसिटी वाला है, ये, ये इसकी सांद्रता है, कंसंट्रेशन है बेटा ये एंजाइम की। तो यहाँ से यहाँ तक देखो ये मैक्सिमम होता है कि नहीं होता है? ये मैक्सिमम है, ये वाला मैक्सिमम वेलोसिटी है ये वाला। अब यहाँ पर देखो ये मैक्सिमम की क्या हो जाएगा बेटा, ये हाफ हो जाएगा नहीं हो जाएगा? तो ये बन गया आपका मैक्सिमम बटा हाफ। तो इसी को क्या बोलते हैं? के एम कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? के एम। तो क्या हो गया यहाँ पर? Substrate concentrate at which the reaction attained half of its maximum velocity. तो क्रियाधार की सांद्रता जिस पर अभिक्रिया की दर अधिकतम की आधी होती है वो कहलाता है माइचेलिस मेंटन। ठीक है बेटा, ओके जी, right. First 147, which of the following double standard DNA sample will have highest melting temperature that with। ध्यान रखना बेटा, देखो डीएनए के अंदर आप जानते हो टू टाइप के डीएनए होते हैं, एक तो एटी टाइप का होता है और दूसरा होता है जीसी टाइप का। अब जीसी टाइप में आप जानते हो बेटा ये वाला जो डीएनए होता है ये ज्यादा मोर स्टेबल होता है। क्योंकि स्टेबल होता है क्योंकि इसके अंदर अपने जी और सी के मध्य होता है क्या होता है, ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं। तो ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्ड होने के कारण ये 80% क्या होता है मैक्सिमम बेटा मोर स्टेबल होता है। तो आंसर इज द 80% जीसी, ये वाला ज्यादा सही जाएगा। Okay, which of the following, अगला है 148, मैच करो भैया। ठीक है भाई करो मैच। क्या कहता है मैच? बिन ब्लास्टिन करेंसीन आपके क्या है बेटा, ये दोनों आपको पता है ड्रग्स है, ठीक है ना। एवरिन रिसिया टॉक्सिन हो गया, मोनोटाप्रिन एटाप्रिन क्या हो गया, ये टारपिन्स हो गया, ये टाप्रिन हो गया इसका। कैनाबिलिन ए, कैनाबिलिन ए क्या है, लैक्टिन, क्या हो गया ये, ये लैक्टिन हो गया। तो एवरिन इसका मतलब बिनास्टीन और करोक्यूमिन क्या है, ये ड्रग्स हो गया। तो यहाँ पर देखो फर्स्ट का सी कहां पर आ रहा है, फर्स्ट का सी, फर्स्ट का सी देखो तीनों में आ रहा है, है ना, ये आ गया। एवरिन, एवरिन आप देखो यहाँ पर एवरिन वाला है लैक्टिन, ठीक है। मोनो वाला देखो, थर्ड वाला ए देखो, अब थर्ड वाला ए किसमें आ रहा है, इसमें आ रहा है थर्ड वाले, और थर्ड वाले इसमें वाले के डी आ रहा है। इसका आंसर आंसर कौन सा सही है, सेकंड इज द राइट सही है। तो बस अगर तुम दो का भी पता लग गया हो तो फिर आराम से क्या कर दोगे बेटा, कंप्लीटली इसको राइट कर दोगे, ठीक है ना। 149 होलो एंजाइम, होलो एंजाइम आप जानते हो बेटा किससे बना होता है, तो हेलो एंजाइम होता है एपो एंजाइम प्लस प्लस सहकारक जिसको बोलते हैं कोफैक्टर। तो इन दोनों से मिलकर होलो एंजाइम का फॉर्मेशन होता है। तो answer is the first is the correct. Which of the following describe the given graph correctly. अब देखो ये ग्राफ आप देख रहे हो बेटा, इस ग्राफ के अंदर देख रहे हो बेटा, एक तो ये वाली कंडीशन है, तो ये तो है सबस्ट्रेट, इधर देखो इंग्लिश में, तो ये तो है सबस्ट्रेट और ये है प्रोडक्ट, ठीक है ना। तो सबस्ट्रेट देखो यहाँ पर सबस्ट्रेट आ रहा है ये, ठीक है, और यहाँ पर आ रहा है प्रोडक्ट, ये प्रोडक्ट है। तो सबस्ट्रेट का लेवल ज्यादा है, सबस्ट्रेट का लेवल ज्यादा है प्रोडक्ट की तुलना में। इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर प्रोडक्ट ज्यादा होता कब, जब एंजाइम काम करता। इसका मतलब है यहाँ एंजाइम काम कर ही नहीं रहा। इसका मतलब क्या हुआ कि देखो एक्सोथर्मिक होगा, बिल्कुल होगा, with energy A presence of enzyme, A वाला छोटा है क्योंकि प्रोडक्ट कम बन रहा है, इसके एंजाइम की उपस्थिति में होगा क्या, नहीं होगा। B in the absent enzyme, B वाला ये है जो अधिक अधिक हो रहा है, ये एब्सेंटी के अंदर होगा। तो इसका मतलब है क्या हुआ आपका ऊर्जा ए के साथ एंजाइम की उपस्थिति में हो रहा है और बी एंजाइम की अनुपस्थिति में हो रहा है, क्योंकि जो बड़ा हो रहा है प्रोडक्ट आपका यहाँ पर बन रहा है एंजाइम की अनुपस्थिति में हो रहा है, इसका मतलब यहाँ पर कम हो रहा है। तो पहला आंसर इस द सही हो जाएगा। अब देखो दूसरा क्या कहता है, ऊर्जा ए के साथ एंजाइम की अनुपस्थिति में और बी के साथ एंजाइम की उपस्थिति में अंतरी उष्मा होगा। अंतरी उष्मा का मतलब है प्रेजेंस ऑफ एंजाइम, एंडोथर्मिक तो होगा ही नहीं, एक्सोथर्मिक। ऊर्जा ए के साथ एंजाइम की उपस्थिति में, बी के साथ एंजाइम की उपस्थिति में, बाह्य उष्मा होगी नहीं। तो पहला answer is the correct answer ज्यादा सही है, ठीक है बेटा। A nitrogenous base is linked to the pentose sugar through a. एक नाइट्रोजन क्षार पेंटोज शर्करा के साथ किसके द्वारा जुड़ा रहता है? <clears throat> देखो आपने देखा ही है, मान लीजिए ये आपका पायरिमिडीन है, पायरिमिडीन का आप जानते हो पहला जो नाइट्रोजन होता है ये किसके साथ बॉन्ड बनाता है बेटा, पेंटोज शर्करा के फर्स्ट कार्बन के साथ बनाता है। तो फर्स्ट कार्बन के साथ जो बॉन्ड बनाया ये कौन सा बॉन्ड कहलाएगा बेटा, आप जानते हो एन ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड कहलाएगा, जो 51 डिग्री का कोण बनता है। तो ये एन ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज कौन सा होगा, इस आंसर दे थर्ड वाला होगा, ठीक है। Which of the following character a maize not lead to resistance to maize stem borers naturally? इनमें से कौन सा लक्षण, कौन सा लक्षण प्राकृतिक रूप से मक्का के तने के छेदक के लिए प्रतिरोधी नहीं है? क्योंकि आप जानते हो नेक्टरलेस फ्लावर, क्योंकि नेक्टरलेस जो फ्लावर होगा वही क्या होगा बेटा आपका, ये प्रतिरोधी नहीं होगा, इसलिए आंसर कौन सा हो जाएगा, थर्ड आंसर तक क्लियर हो जाएगा।
Which of the following pair enzyme are used bottle fruit juice industry, इनमें से कौन से एंजाइम का उपयोग बोतल फल रस में उद्योग में काम लिया जाता है? आपको पता है बेटा pectinase and lipase, pectinase and lipase नहीं, protease and pectinase, protease pectinase yes, amylase and streptokinase नहीं, ये भी नहीं और ये भी नहीं। तो आपको पता है कि फलों के रस को ताजा रखने के लिए, उन्हें फ्रेश करने के लिए मेनली किसका यूज किया जाता है? प्रोटीएज एंड पेक्टिनेज का यूज किया जाता है। ठीक है बेटा। Smooth leaf and nectarless cotton variety show resistance for the following pest. चिकनी पत्ती युक्त मकरंद रहित कपास की प्रजाति में निम्नलिखित में से किस पीड़क के लिए प्रतिरोधी होती है? बेटा अपन को पता है कि यहाँ पर जैसिड, जैसिड जो होते हैं वो नहीं होती है, ठीक है, स्टेम बोरर नहीं होता है, बालवर्म यस होता है, एम्पिड्स भी नहीं होता है। तो मैक्सिमम यहाँ पर कौन सा आंसर आ गया? बालवर्म ज्यादा सही आ गया। 155 मैच करो भाई कॉलम को, कर दो भाई मैच, क्या कहता है रे। Growing microbes as the alternate source of proteins, production of thousand plant based tissue, तो प्रोडक्शन थाउजेंड तो माइक्रो प्रोग्रेशन कहलाएंगे। ये देखो आ जाओ यहाँ पर, ये माइक्रो प्रोग्रेशन हो गया। इसका मतलब बी के साथ कौन सा फोर्थ आ गया, तो बी के साथ फोर्थ तो इसमें तीनों में है, ठीक है ना, इसमें भी है, इसमें भी है, चलो इससे तो मतलब नहीं है। Crop with higher vitamin protein and fats, जहां से प्रोटीन और फैट आप क्रॉप ज्यादातर मिलता है आप जानते हो वो कौन सा होता है बेटा? बायोफोर्टिफिकेशन होता है, सिंगल सेल प्रोटीन होता है। बोलो भाई बायोफोर्टिफिकेशन ज्यादा लग रहा है सही मेरे को। फिर उसके बाद देख लो आगे, जेनेटिकली आइडेंटिकल प्लांट, जेनेटिकली जो होते हैं बेटा आइडेंटिकल प्लांट होते हैं वो कैसे होते हैं? अगर देखो capacity to generate the plant from single cell, एक सिंगल सेल से जो प्लांट जनरेट हो जाता है उसे बोलते हैं टोटी पोटेंसी। इसका मतलब ई का क्या हो गया, फर्स्ट हो गया। तो ई का फर्स्ट देखो यहीं पर हो रहा है, ये, ये हो रहा, तो इसका मतलब क्या होगा देखो कौन सा आंसर हो रहा है, सेकंड। ए का थर्ड, ए का third single cell protein, the growing microbes as the alternate source of protein, तो अल्टरनेट सोर्स अपन जानते हो सिंगल सेल प्रोटीन से लिख सकते हैं, ठीक है। बी का फोर्थ, बी का फोर्थ आपको हो ही रहा है। सी का देखो, सी का अगर देखो तो सेकंड हो रहा है। Crops with higher vitamin protein the fat, तो ये हो गया बायोफर्टिलाइजेशन सही है, है ना। इसके बाद है डी का फिफ्थ, तो डी का फिफ्थ क्या कह रहा है देखो, जेनेटिकली आइडेंटिफाइड प्लांट the सोमाक्लैन, ठीक है। तो और ई का कौन सा हो गया, फर्स्ट हो गया, तो इसका मतलब आंसर कौन सा हो गया आपका, second is the correct answer is the. Okay बेटा, अगला चलते हैं।
156, 250 gram of the micro organism can the produce 25 tons of protein in same time period when the 250 kilogram protein produce 200 gram of the protein microbes are. कोई भी गाय होती है बेटा, मान लीजिए वो इतना सा अपन को क्या करती है, यहाँ पर मांस बनाती है, प्रोटीन बनाता है, लेकिन आपको पता है कि इतने से में ही इसकी कम मात्रा जो होती है वो होती है एक माइक्रो सिंगल सेल। तो माइक्रो सिंगल सेल कौन सी होता है, मिथाइलोफिलस <clears throat> ट्रोपस। इसका मतलब है सिंगल, सिंगल सेल एससीपी, क्या बोलते हैं इनको, सिंगल सेल प्रोटीन बोल सकते हैं। तो ये आसानी से क्या कर सकते हैं बेटा, अपन के लिए ज्यादा से ज्यादा प्रोटीन तैयार कर सकती है। रिप्रेजेंट देख लीजिए बेटा, यहाँ पर कौन सा होगा, ये कॉलोनी आपको पता है, इस प्रकार की जो कॉलोनी आती है जिसमें आपको इस प्रकार शो होता है वो फंगल कॉलोनी होती है। किसकी होती है वो, फंगल कॉलोनी। तो फंगल कॉलोनी the पेटिडिस, तो ये फंगल कॉलोनी होती है, ठीक है। तो ये तो एनसीईआरटी में डायरेक्ट दे रखा है आपका। I R R I के international institute which the develop a semi dwarf rice variety from I R eight species of the rice of saturated. I R R K एक अंतरराष्ट्रीय संस्था है जिसके द्वारा, जिसके द्वारा धान की अर्धबौनी प्रजाति को I R eight की प्रजाति से विकसित किया गया था। तो संस्थान स्थित है फिलीपींस में, सिंपल सी बात है, कौन सा होगा, फिलीपींस, क्योंकि फिलीपींस से तो अपन को तैयार हुई थी I R आठ, ठीक है ना बेटा। तभी तो अपन की राइस की जो बनी थी वो कौन कौन सी बनी थी यहाँ पर, रत्ना और जया। तो रत्ना जया जो आपके डेवलप हुई थी वो फिलीपींस वाली इसीलिए की थी। अगर अपन मान लीजिए नेशनल लेवल की पूछती तो वो क्या हो जाता, कड़क या कटक या उड़ीसा हो जाता, क्योंकि ये नेशनल है, इंडिया की है, है ना। इंटरनेशनल पूछा है तो वो कौन सी होगी, फिलीपींस ज्यादा सही होगी। Roquefort cheese is the rapid by. जब रॉकीफोर्ट चीज आप जानते हो बेटा किसका फॉर्मेशन होता है, रॉकीफोर्ट चीज। देखो आपके दो चीज होते हैं, एक तो होता है स्विस चीज, ठीक है ना, और एक कौन सा होता है रॉकीफोर्ट चीज। तो रॉकीफोर्ट चीज तो आप जानता है फंज-, फंगाई से बनता है, ठीक है ना। स्विस चीज एक बैक्टीरिया के कारण बनता है। तो आपको देख लीजिए यहाँ पर कौन सा है, स्पेसिफिक फंगाई, तो पहला आंसर इज द करेक्ट, ठीक है ना बेटा। अगला है 160 फ्लॉक्स आर उर्णक होते हैं। अरे उर्णक तो भाई आप जानते हो सेकेंडरी ट्रीटमेंट होता है कि नहीं होता है, ये फर्स्ट ट्रीटमेंट होता है, ये सेकेंडरी ट्रीटमेंट होता है। तो सेकंड ट्रीटमेंट अपन को पता है कि यहाँ पर लाया जाता है उसको, तो यहाँ पर लाने के लिए क्या करेंगे, एयर दी जाती है, है ना, O2 दी जाती है। तो O2 देने के लिए अपन ने क्या किया यहाँ पर बेटा, एकदम mass of, mass of bacteria with fungal. तो बैक्टीरिया को क्या किया अपन ने बेटा, यहाँ पर ग्रो कराया, फंगल को भी ग्रो कराया। तो ध्यान रखो mass of bacteria associated with fungal filament. तो कौन सा आंसर सही, ज्यादा सही है, तीसरा ज्यादा सही है।
161, the variety of wheat having the high protein content is. देखो हाई प्रोटीन कंटेंट इसके लिए कौन सा काम लेते हैं आप जानते हो बेटा, आपका मैक्सिमम जो गेहूं की वैरायटी जो होती है वो मेनली होती है एटलस। कौन सी होती है ये? एटलस, जो प्रकार की न्यू वैरायटी तैयार की गई थी। तो हाई प्रोटीन के लिए वैरायटी एटलस का उपयोग किया गया था, इसलिए आपको ध्यान में रखना है। Hybrid maize variety developed the year 2000 in enhance the with. वर्ष 2000 में विकसित संकर मक्का, संकर मक्का की किस्म को उन्नत किया गया था, क्योंकि अपन को पता है कि बेटा अपन के मेनली अमीनो एसिड्स की कमी रहती है मक्के के अंदर, तो इसके लिए प्रोटीन के लिए, क्योंकि मक्का के अंदर स्टार्च तो प्रेजेंट होता ही है बट प्रोटीन नहीं होता है, तो इस कारण से क्या हुआ, प्रोटीन को कंप्लीटली करने के लिए लाइसिन और ट्रिप्टोफैन की ये कंप्लीटली डिफिशियंसी के लिए उन्नत किया गया था ताकि इसको आसानी से बनाया जा सके। तो answer is the second. Which of the mismatch hybrid variety of their disease resistance. आपको बेटा मिसमैच करना है, इनमें से कौन सी संकर प्रजाति, इनमें से कौन सी संकर प्रजाति उसकी रोग प्रतिरोधक के साथ सही सम्मिलित नहीं है। देखो पूसा स्वर्णिक लग रहा है का white rust, Pusa Komal, chilli mosaic virus, ये लग रहा है क्या? बोलो बोलो। पूसा कोमल के बाद Himgiri, leaf and strip rust, सही है। पूसा सदाबहार, टोबैको मोजेक वायरस, तो पूसा सदाबहार जैसे मिर्ची का है, किसका है ये? मिर्ची का है। तो अपन जानते हैं तंबाकू मोजेक वायरस के द्वारा होगा क्या? नहीं होगा। पूसा स्वर्णिक, स्वर्ण जैसे होता है सरसों, सरसों के अंदर तो देखो ये मैच कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ये तो सही है आपका। पूसा कोमल, कोमल भी आप जानते हो बेटा ये किसका, लोबियो की है, तो ठीक है ना, लोबियो में मिर्च मोजेक वायरस करा है, तो इसका मतलब है मिर्च मोजेक वायरस के लिए तो अलग होता है, तो इसलिए आपका मिसमैच कौन सा हो गया, दूसरा वाला मिसमैच हो गया। Production of beverage and antibiotic on the industrial scale take place through. आप जानते हो बेटा कोई भी प्रकार का बड़े से बड़ा आपको अल्कोहल और एंटीबायोटिक का उत्पादन किया जाता है तो एक बहुत बड़े फर्मेंटर होता है जिस पर यहाँ पर क्या किया जाता है, इनका प्रोडक्शन किया जाता है। इसलिए answer is the clear is third. 165 Arachidonic acid और पॉमेटिक एसिड, आप जानते हो आर्किडोनिक और पॉमेटिक एसिड, क्योंकि आर्किडोनिक आप जानते हो बेटा 20 कार्बन का होता है, पॉमेटिक एसिड कितने होता है, 16 कार्बन का होता है। आपने डायग्राम देखा ही होगा, जैसे ये सी एच टू, ये 14 वाला ध्यान आ रहा, C H three, C H three, तो इसका मतलब है इसमें कितने होते हैं बेटा आपके मैक्सिमम 16 कार्बन होते हैं पॉमेटिक एसिड के अंदर, और आर्किडोनिक में कितने होते हैं 20। तो इस राइट थर्ड आंसर तक क्लियर।
इनुलिन, इनुलिन आप जानते हो बेटा क्या होता है इनुलिन? इनुलिन होता है केवल फैक्ट्रोज का, ये फैक्ट्रोज का मोनोमर्स होता है। तो फैक्ट्रोज की बहुत सारी पॉलीमर्स जो आपस में क्या हो जाती है बेटा, इकाइयां फ्यूज हो जाती है, और ये क्या बनाता है आपके इनुलिन बनाता है, जो प्लांटों के अंदर पाया जाता है। जैसे डाहिलिया प्लांट नाम सुना हो तो डाहिलिया के अंदर क्या पाया जाता है, इनुलिन होता है। 167 बैक्टीरिया है। अब देखो ए क्या है, बी क्या है, सी क्या है, चलो भाई देखो क्या है। बैक्टीरिया ए प्रोड्यूस क्या करता है भाई, देखो commercial product called the lactic acid. तो लैक्टिक एसिड हो तो कौन सा बैक्टीरिया होगा, एल ए बी। कौन सा होगा, एल ए बी, जिसको लैक्टोबैसिलस बोलते हैं, ये लैक्टोबैसिलस हो गया, ठीक है ना। अब पहला पहला देखो ये लैक्टोबैसिलस हो गया। दूसरा क्या कहता है, fungus we produce the cyclosporin. कौन सा फंगस है बताओ बेटा, मेनली आपको पता है वो फंगस का नाम कौन सा है आपका, बी ट्राइकोडर्मा, ठीक है ना, जो इस साइक्लोस्पोरिन ए निकालता है। इसके बाद सी मोनोस्कस परपुरिया, क्योंकि ये ईस्ट होता है, क्या होता है बेटा, ईस्ट होता है। उसके बाद आप जानते हो कि यहाँ पर पेनिसिलिन नोटेटम, पेनिसिलिन का स्रावित करता है तो पेनिसिलिन होता है। तो आपका ये हो गया कौन सा, पहला ऑप्शन ज्यादा सही हो गया, क्योंकि और तो कुछ लग नहीं रहा, बाकी पहला आंसर ज्यादा सही है, क्योंकि यहाँ पर देखो ये फंगस सही है, वक्त यहाँ एल की दे दिया इसलिए गलत हो गया। तो आंसर कौन सा है, first is clear. 69 match of the following, भाई मैच करो। टोटी पोटेंसी सेल आप जानते हो बेटा, एक सेल जो क्या कर सकती है, कंप्लीटली पूरे ही जनरेट कर सकते हैं होल प्लांट का, तो ये ज्यादा सही है आपका। टोटी पोटेंसी सेल आपको देखो capacity of generate the whole plant, ये हो गया। एक्सप्लेन क्या होता है, पार्ट पार्ट होता है, टिश्यू कल्चर होता है, ये हो गया इसका। सिंगल सेल प्रोटीन आप जानते हो क्या होता है, मिथाइल फिलस अभी बताया था आपको। और बचा कौन सा है, मेरिस्टेम, वो जो आपका ये होता है। तो देख लीजिए कौन सा आपका सेट कर रहा है। तो ए का सेकंड, ए का सेकंड यहाँ पर आ रहा है, दूसरे में आ रहा है। बी का फोर्थ, बी का फोर्थ ये आ रहा, ठीक है। सी का, सी का थर्ड आ रहा है, सी का थर्ड ये आ रहा, ठीक है। और मेरिस्टेमेटिक और डी का क्या हो गया, फर्स्ट आ गया, तो डी का फर्स्ट आ गया। तो ये सब किस में आ गए आपके थर्ड वाले में आ गया, या डी का फर्स्ट, रुको डी का फर्स्ट ये भी आ रहा है, और सी का थर्ड, सी का थर्ड, सी का ये वाला थर्ड वाला, ये वाला होगा, तो ये वाला ज्यादा सही हो तीसरा, ठीक है बेटा। The मूंग बीन रेजिस्टेंस, बेटा मूंग बीन आप जानते हो एक ऐसी क्रॉप होती है जो एक म्यूटेशन से प्राप्त होती है, क्योंकि म्यूटेशन के द्वारा आप जानते हो एक न्यू गामा रेज, तो गामा रेज के द्वारा इनको म्यूटेशंस कराया गया, जिसके कारण ये पल्सेज मंगाई गई और उसको बोलते हैं मूंग बीन। तो यहाँ पर म्यूटेशंस ज्यादा सही आंसर है, ठीक है बेटा। फाइंड द करेक्ट मैच, भाई करेक्ट मैच करो।
चिल्ली पूसा गौरव हो सकता है क्या? कॉपियो पूसा स्वर्णिक हो सकता है क्या? कॉलीफ्लावर पूसा सदाबहार हो सकता है क्या? लेडी फिंगर, लेडी फिंगर आप जानते हो बेटा ये क्या है? परभनी क्रांति है। तो परभनी क्रांति में सबसे ज्यादा आपकी क्रांति की गई थी वो फिंगर के अंदर की गई थी, इसलिए नाम दे दिया लेडी फिंगर। तो ये भिंडी की है, किसकी जाती है ये? ये भिंडी की, ठीक है ना। तो चौथा आंसर इज द क्लियर सही है। 171 for the development of the new plant variety for disease resistant and high yielding which is the correct sequence of the process. एक रोग प्रतिरोधक, एक रोग प्रतिरोधक तथा उच्च उत्पादन युक्त नई फसल के लिए निम्न में से क्रमों का सही कौन सा है? अब देखो क्रम आपको देखना पड़ेगा जो एनसीईआरटी में बेटा शो कर रखा है आपको पता है, ठीक है। सबसे पहले अपन देखते हैं कि कोई भी प्रकार के लिए जो भी प्रकार की नई आती है उसे क्या करते हैं, रोग प्रतिरोधक तथा उच्च उत्पादन के लिए जनद्रव्य का संग्रह करते हैं, ठीक है। उसके बाद चयन को जनक करते हैं, फिर उसका परीक्षण करते हैं, फिर उसका मूल्यांकन, मूल्यांकन करते हैं, फिर नए नई किस्मों का विकास करते हैं। तो देख लीजिए यहाँ पर ई पहला, ठीक है, दो, ती, दो तीसरा, ये तीसरा, ये चौथा, है ना, और ये पांचवा। तो कंप्लीटली हो गया बेटा। तो कौन सा लग रहा है? पहला ई आ गया, फिर उसके बाद ए आ गया, फिर आपका बी, बी नहीं आएगा, सी आ गया, ई ए सी, और फिर वी आ गया, और फिर लास्ट में डी आ गया। तो आपका तीसरा ऑप्शन इज द करेक्ट, ज्यादा सही है, ठीक है बेटा। बस आपको ये पूरा सीक्वेंस आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि ये सीक्वेंस बेटा आपके एनसीईआरटी में थ्रू भी दे रखा है और ये वेरी इंपॉर्टेंट है। Which one of the following is the example of carrying out biological control of the pest disease using the microbes? सूक्ष्म जीवों का उपयोग करके, देखो ये क्वेश्चन नंबर है आपका 172। तो 172 के अंदर सूक्ष्म जीवों का उपयोग करते हुए पीड़क और रोगों के जैविक नियंत्रण के निम्नलिखित उत्पादन उदाहरण कौन सा है? BT cotton to decrease cotton yield, कपास की उपज में कमी करने के लिए बीटी कपास बना जाना नहीं। Lady bird beetle against the aphid the mustard, सरसों में एफिड प्रति लेडी बर्ड बीटल का होना, ये ज्यादा मोर सही लग रहा है मेरे को। Trichoderma species against the sustain the pathogen fungi, कुछ खास पादप रोगजनक जैसे कवक के लिए ट्राइकोडर्मा स्पीसीज का होना नहीं होना, न्यूक्लियोपोडाइजेशन नहीं होना। तो इसका मतलब ज्यादा आंसर कौन सा है आपका? Second answer the correct. Match the following करो भाई मैच, फिर मैचिंग आ गया। तो देखो मैचिंग में बेटा आपको मेनली ध्यान रखना है कि यहाँ पर black rot of crucifers, black rot of crucifers, तो क्रूसीफर्स का जो रोग होता है वो किसके कारण होता है? टर्निप मोजेक वायरस, ये तो अपन को पता है कि डिजीज के कारण, वायरस के कारण होता है। तो ये बी का तो फर्स्ट आ गया यहाँ पर। अब बी का फर्स्ट देखो कहाँ कहाँ आ रहा है, एक तो ये आ रहा है फर्स्ट में आ रहा है और ये सेकंड में आ रहा है, ओके। अब देखो आगे रेड रोप और शुगर कैन, ये रेड रोप और शुगर कैन फंजाई के कारण होता है, ना कि कवक कारण होता है। तो सी का कौन सा आ रहा है? फोर्थ आ रहा है। तो सी का फोर्थ कहाँ पर आ रहा है बताओ?
फर्स्ट में आ रहा है, थर्ड में तो आ ही नहीं रहा, तो पहला आंसर इज द क्लियर ज्यादा सही हो गया। सिंपल बात है, ज्यादा दिमाग ही नहीं लगाना। जो क्वेश्चन ऐसे लग रहे हैं कि आपको फटाफट उसमें आ रहा है तो फटाफट लगा दीजिए, ठीक है। The Indian Agriculture Research Institute New Delhi has the relative vitamin C, calcium and iron fortified varieties of. भारतीय कृषि अनुसंधान, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली में निम्न किसकी विटामिन सी और कैल्शियम आयरन में पुष्टिकृत की गई थी? क्योंकि अपन को पता है कि बेटा सबसे ज्यादा विटामिन और आपके कैल्शियम आयरन की पुष्टि गई थी वो बथुआ के अंदर की गई थी। किसके अंदर की गई थी? बथुआ के अंदर। तो आपको ध्यान में रखना है क्योंकि ये ग्रीन वेजिटेबल्स होता है। सेलेक्ट द ओड, कौन सा है भाई? ओड वाला सेलेक्ट करो। विषम कौन सा है? स्पाइरुलिना आप जानते हो बी जी ए है। मेथाइल मतलब ये सिंगल सेल प्रोटीन के लिए किया गया था। मशरूम क्या होता है बेटा? ये, ये भी एक प्रकार का फंगस होता है, ठीक है। फ्रेंकिया, फ्रेंकिया आप जानते हो ये फ्री लिविंग, ये फ्री लिविंग सोइल बैक्टीरिया होता है। तो सोइल बैक्टीरिया जो फ्री, फ्री लिविंग रूप में रहता है वो सोइल के अंदर, तो ज्यादा वो कौन सा हो गया? Fourth answer is the clear हो गया, क्योंकि ये तो सिंगल सेल प्रोटीन है, ये भी है और ये भी है, तो ये सब तीनों तो हो गए, बट ये नहीं हुआ, तो ये अलग हो गया। In 1963, which of the following high yielding and the disease resistant wheat varieties are the introduced in wheat growing the wheat of the India? उन्नीस सौ तिरसठ में, उन्नीस सौ तिरसठ में देखो भाई क्या किया गया था, निम्न में से कौन सी उच्च उत्पादन युक्त तथा रोग प्रतिरोधक गेहूं की किस्में भारत के लिए उत्पादक क्षेत्र में प्रस्तावित की गई थी? हिमगिरी और सोनालिका नहीं, पूसा कोमल एंड कल्याण सोना नहीं, कल्याण सोनालिका एंड रत्ना नहीं, सोनालिका एंड कल्याण सोना यस। तो कल्याण सोना रत्ना कहती है बेटा ये वीट की गेहूं ने, ठीक है ना। तो ये सबसे ज्यादा यहाँ पर अपन के प्रसिद्ध हुई सोनालिका और कल्याण सोना, ज्यादा आंसर सही है। 177, which one of the following is not a fungal disease? इनमें से कौन सा कवक का रोग नहीं है जो कवक के द्वारा होता है? गेहूं का काला किट रोग बिल्कुल होगा, ये तो होगा। स्मट बाजरा होगा, ब्लैक रोट ऑफ क्रूसीफर्स और रेड ऑफ शुगर कैन, अब दोनों में ध्यान रखना है। तो फंगस के द्वारा ये तो हो रहा है, बट ये कौन सा नहीं होगा, ठीक है। तो आंसर इज द कौन सा हो जाएगा? Third answer is the clear हो जाएगा, क्योंकि ये बैक्टीरिया के कारण होता है, ध्यान रखना। Pusa Gaurav is the improved variety rapeseed mustard is the resistance to. तो अपन जैसे पूसा गौरव आप जानते हो बेटा एफिड्स के लिए होती है, किसके लिए होती है ये? एफिड्स के लिए होती है।
तो ये मेनली एफिड्स के लिए होती है। तो एफिड्स क्या होते हैं बेटा, आप जानते हो एक प्रकार के इंसेक्ट होते हैं ये। तो इंसेक्ट कंप्लीटली एफिड्स के लिए काम करता है, जो पूसा घोरप के लिए काम करता है। तो आंसर कौन सा हो जाएगा? Third is the clear. 179, capacity the generate the whole plant from any cell this called. आप जानते हो बेटा किसी भी सेल से कंप्लीटली आप जो सेल बना रहे हो वो टोटीपोटेंसी सेल होगी। कौन सी होगी वो? टोटीपोटेंसी सेल, जो एक कंप्लीटली पूरा एक प्लांट तैयार कर सकती है। लास्ट क्वेश्चन है 180, the vitamin whose the content increase holing the conversion of milk into the curd by the lactic acid bacteria. अपन को बताया बेटा ये कंप्लीटली जो भी अपन का एल ए बी होता है, लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया होता है, जो आपको मिल्क से किसके अंदर कन्वर्ट करता है, कर्ड के अंदर। तो ये कर्ड के अंदर जो बनता है तो ये विटामिन बी ट्वेल्व का सिंथेसिस करता है। तो विटामिन बी ट्वेल्व जो बनाता है वो कौन बनाता है, ये कंप्लीटली। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, विटामिन बी ट्वेल्व। तो इसी के साथ बेटा आपके ये 45 क्वेश्चन आपके माइनर 12 के VIDEO SOLUTION खत्म हुए। ठीक है बेटा, ओके, जय CLC बेटा।